सत श्री अकाल दोस्तों, मेरा नाम है rajgyanee और आप देख रहे हैं देश का सबसे भरोसेमंद, विश्वसनीय, सच्चाई और ईमानदारी में नंबर 1, विश्व भर में ख्याति प्राप्त thecurrencypedia। एक बार फिर से दिल से स्वागत है आप सभी का आपकी अपनी करेंसी की दुनिया thecurrencypedia पर। दोस्तों, यह है विशाल इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम और इस इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में पिछले दिनों 5, 6 और 7 मई को कॉइन एग्जीबिशन का आयोजन किया गया था रंग द्वारा।
बहुत बहुत
मुकेश कुमार वर्मा जी जो दिल्ली के रंग के संचालक हैं और शिवम वर्मा जी, उनके अथक प्रयासों से यहाँ पे एक कॉइन एग्जीबिशन लगाई गई थी।
बहुत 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 एडवांस हो गया
और उस वक्त बड़े बड़े डीलर आए थे देश के अलग अलग हिस्सों से और उन्हीं अलग अलग हिस्सों में से एक डीलर आए थे कीर्ति भाई पारेख जी, जो आज हमारे साथ हैं और हम उनसे जानेंगे कि उनका यह एग्जीबिशन कैसा रहा।
है भैया भी ऐसा ही होना चाहिए।
और साथ ही एक बहुत ही बड़े कलेक्टर भी हैं जो thecurrencypedia के वीडियो देख के अभी हाल ही में कलेक्टर बने हैं और उनका कलेक्शन बहुत अच्छा हो गया है। तो आइए हम मिलते हैं दोनों से।
नमस्कार।
नमस्कार भाई साहब, नमस्कार, कैसे हैं?
नमस्ते, बस एकदम बढ़िया, आप कैसे हैं?
एकदम बढ़िया, फर्स्ट क्लास।
हाँ जी, एग्जीबिशन कंप्लीट हो गई, अभी घर की याद आ रही है।
हो गई एग्जीबिशन कंप्लीट? <laughs>
ऑलमोस्ट 4 दिन हो गए यहाँ पे एग्जीबिशन में।
जी
और ये फर्स्ट मेरा अनुभव है दिल्ली में जो इंदिरा गांधी स्टेडियम यानी इंडोर स्टेडियम में हो रहा है, जहाँ पे हर टाइम बास्केटबॉल के मैचेस होती है, कुश्तियाँ चलती है, उस जगह पे एक न्यूमिस्मेटिक एग्जीबिशन, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है।
जी हाँ हाँ जी
ये आयोजन करने वाले जो मुकेश वर्मा जी है, उनका भी बहुत बड़ा विजन रहा है कि मतलब कि नहीं कुछ बड़ा करना चाहते हैं।
हाँ जी हाँ
जैसे राजधानी है तो राजधानी के लेवल पे, उस लेवल पर का ये 3 दिन का आज एग्जीबिशन था जो आज कंप्लीट हो गया है।
हाँ
और काफ़ी भीड़, काफ़ी फुटफॉल, यानी कम से कम इन एन एवरेज जहाँ तक मैं समझता हूँ तो एक दिन में एवरेज 15 से 12 हज़ार, 15 से 12 हज़ार का फुटफॉल था।
हाँ जी जी
यानी एवरेज आज तो सबसे ज़्यादा था, मैं समझता हूँ 50,000 लोग ने कॉइन एग्जीबिशन में आए, उन्होंने coins देखा उन्होंने coins देखा, कॉइन को समझा कि हमारी धरोहर क्या है, उसका यहाँ पे प्रदर्शन हुआ था। जो नए लोग थे, जो rajgyanee थ्रू आए हैं, जो thecurrencypedia थ्रू आए थे, उनको तो एकदम अलग ही दुनिया लगी कि क्या है, कि ऐसा भी होता है, सिक्के भी बिकते हैं।
बिल्कुल। हाँ
वो यहाँ पे फर्स्ट टाइम देखने को मिला कई लोगों को।
हाँ।
तो ये एक, मैं कई एग्जीबिशंस अटेंड करता हूँ, काफ़ी जगह फिरता हूँ, ये one of the best exhibition जो अभी इस साल की दिल्ली में हुई है। कि इसका जो क्रेडिट जाता है rajgyanee सर को जाता है, जिन्होंने डिजिटल मीडिया के थ्रू आम आदमी तक पहुंचाया, ये मैसेज पहुंचाया है कि आप आ सकते हैं, यहाँ पे कोई फीस नहीं है, कोई एंट्री फीस नहीं है, कोई रोक टोक नहीं है। आप शाहजहां पीरियड के जो सोने के मोहर है आपको यहाँ पे फ्री देखने को मिलेंगे। तो इसकी भीड़ और इसका पूरा जो क्रेडिट जाता है वो rajgyanee जी को जाता है। और मैं कहता हूँ कि इस तरह के वीडियो बनाते रहें और आम जनता के लिए एक सबसे बेस्ट वे है कि rajgyanee के सब्सक्राइब बने, उनके वीडियोस देखें रेगुलर और इसका पूरा लुत्फ़ उठाए कि हमारी जो धरोहर थी 2500 साल का सिक्का का इतिहास जो है 2500 साल का है, वो हर एक जगह इंडिया में हर एक जगह देखने को मिलेगा।
और मैं आपको एक बात बताऊं कि मेरे पास जो मिलने आए ना, उसमें नेपाल से भी आए, मतलब परिवार आए नेपाल से, कि बोले हम नेपाल से आए हैं क्योंकि आपका वीडियो देखा और हमें मालूम पड़ा दिल्ली में, बोले 2 दिन का हमारा सफ़र रहा, बाय रोड आए हैं, लेकिन आपसे मिलने आए हैं और हमने एग्जीबिशन देखी और हम बहुत सी परचेसिंग करके जा रहे हैं।
हाँ। हाँ हाँ जी, हाँ जी, हाँ। मैं इसमें और एक बात भूल गया कि हमारे साथ है डॉक्टर राहुल अग्रवाल, जो ऑर्थोपेडिक सर्जन है और उनके टाइम में MBBS में गोल्ड मेडलिस्ट है।
नमस्कार। क्या बात है, बधाई हो, बधाई हो सर आपको।
तो ये जब भी thecurrencypedia थ्रू हमारे कांटेक्ट में आए और स्टार्ट एकदम नॉमिनल coins है, जैसे कि समझो कि कैसे तांबे के सिक्के 50 रुपये, 75 रुपये, 100 रुपये, ठीक है 2 कॉइन भेज दीजिए। वहाँ से उनका जर्नी स्टार्ट हुआ। तो आज काफ़ी किताबें भी पढ़ी है उन्होंने, काफ़ी कुछ नॉलेज भी है और धीरे धीरे एंशिएंट coins में उनका सब्जेक्ट, उनका इंटरेस्ट जो है एंशिएंट कॉइन की तरफ है कि कॉइन क्यों आया, डे टू डे लाइफ में क्यों आया और उसकी इम्पोर्टेंस कितनी है, वहाँ से स्टार्ट किया है। इनके पास काफ़ी पंचमास के अच्छे कलेक्शंस है, पंचमार coins है, कुशांस है, गुप्ता है, काफ़ी अच्छे अच्छे कलेक्शंस है। ये भी क्रेडिट, बीज तो इन्होंने बोया है,
<laughs> नहीं, पर आपने उस पौधे को, नन्हे से पौधे को जो एक वट वृक्ष बनाया, वो पूरा का पूरा योगदान आपका है।
हाँ हाँ जी,
आपके जैसा यदि गाइडेंस नहीं मिलता तो कोई भी इतना वट वृक्ष बन नहीं सकता।
नहीं
कई पौधे ऐसे हैं जो कुमला जाते हैं क्योंकि उनको सही माली नहीं मिलता है।
नहीं,
तो आपकी किस्मत भी बहुत अच्छी है कि आपको कीर्ति भाई जैसे गार्डनर मिले आपको।
मैं इतना मोटिवेट हुआ कि मैंने बहुत जल्दी इनको घर आए थे तो मैंने दिखाया, बोले आपने बहुत अच्छे से सब अरेंज कर दिया है।
जी। जी।
आपको ध्यान होगा एक वो बॉक्स था जिसमें वो एल्यूमिनियम वाले जो पुराने coins थे, पूरा ऐसे बॉक्स मैंने भर रखा था, उसमें
सिक्के थे। अच्छा
जी।
सब छांट छांट के मतलब घंटों लगा के मैंने वो कलेक्शन किया। और सबसे बड़ी बात, जैसे आपने कहा कि हम जैसे पौधों को वृक्ष बनाने में आप दोनों का ही सहयोग है, बीज आपने बोया, क्योंकि देखिए मैं एक नया मतलब कलेक्शन बहुत टाइम से कर रहा था बट ऑर्गेनाइज नहीं था।
जी। जी।
अब ऑर्गेनाइज करना है और उसे बढ़ाना है तो सबसे बड़ा चैलेंज होता है जेन्युइनिटी।
जी। जी।
अगर मैं पैसा दे रहा हूँ और मेरे को जेन्युइनिटी नहीं मिल रही है तो मन ख़राब होता है हमारा, मतलब आगे फिर साहस नहीं होता है हमारा, सेल्फ कॉन्फिडेंस डाउन जाता है।
हम्म। हम्म।
मैंने सर को भी दिखाए कुछ, मैं एक बार हरिद्वार गया तो वहाँ देखा वो वहाँ से निकालते हैं coins रहते हैं, तो मैं वहाँ से ले आया, कुछ जेन्युइन थे और कुछ फेक थे <laughs> जो आपने, तो एक वो जो राइस वाला होता है वो फेक, जो जिसपे वो बंदर और वो तराजू और ये वाले, हाँ हाँ वो मैंने देखा, तो मैंने कहा ये सब फेक है।
हाँ हाँ। उन सारे पे वीडियो बना हुआ है मेरा। <laughs>
तो मतलब मैंने जो भी पे किया हो बट अंदर से लगता है नहीं यार ये गलत हो गया मतलब।
हाँ हाँ।
तो आपके वीडियो से हमें समझ में आया कि आप जो कर रहे हैं, जो इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं वो 100% जेन्युइन है और एक कलेक्टर के हित में है।
जी।
और फिर मुझे लगा कि अगर आप किसी को भी वहाँ अपने चैनल पे, सोशल मीडिया पे, नेशनल लेवल पे बोल रहे हैं कि भाई कीर्ति सर के पास आपको जेन्युइन चीज़ मिल जाएगी, मेरा नाम लेने से 10% डिस्काउंट भी मिल जाएगा, तो मुझे नहीं लगता इस इंडस्ट्री में ये बोल पाना कोई आसान बात है।
जी। नहीं, बिल्कुल भी ऐसा नहीं।
क्योंकि आप सोचिए, मैंने इनसे कुछ लिया या किसी से जो आपने बंदा रिकमेंड किया और वो कॉइन फेक निकला, तो आपकी क्रेडिबिलिटी इतने सालों की सब मेहनत खराब।
हाँ। हाँ।
तो मुझे पता है कि कोई भी इंसान ऐसा नहीं करना चाहेगा कि भाई आप, वरना तो क्या होगा, आपका चैनल नहीं चल पाएगा।
हाँ। हाँ।
बहुत जेन्युइन सी बात
मेरे पास सैकड़ों दुकानदार आए हैं अलग अलग शहरों के, छोटे छोटे दुकानदार भी जो एक बैग लेके आ जाते हैं काम करने, वो बोलते हैं आप कितने पैसे लेते हो वीडियो डालने के?
जी। हाँ। <laughs>
मैंने कहा का वीडियो डालना? बोले हम भी सिक्के खरीदते हैं, हमारा वीडियो डाल दो, 50,000 रुपये ले लो, बस आप ये बोल दो कि असली सिक्के मिलते हैं।
अच्छा, ओ असली सिक्के मिलते हैं, नहीं वो
मैंने कहा आप असली सिक्के बेचना चालू करो, मैं देखूंगा तो बोल दूंगा, मेरे को 50,000 नहीं 5 रुपये भी नहीं चाहिए, पर जब तक मैं देखूंगा नहीं, पहचानूंगा नहीं, तब तक नहीं बोलूँगा।
मैं बोल दूंगा। <laughs> सही बात है, नहीं चाहिए, सही बात। और मैं आपको बताऊं सर, मैंने जिस दिन से आपका चैनल देखा, फिर कीर्ति सर के कांटेक्ट में आया, मैंने एक सिक्का भी किसी और से नहीं लिया है।
जी।
मैं जबकि पिछली वाली एग्जीबिशन में आया तो वहाँ पे बहुत केओस था, तो मैंने कहा सर क्या चल रहा है।
हाँ।
<laughs> मैं बैठ गया वहाँ पे, पानी में नहीं पिया, मैंने कहा मैं उठने वाला नहीं हूँ, मैं बैठा हूँ यहाँ पे। आज ही मैं आया तो लेट आया, 5:30 बजे आया, तो मैं ऐसे घूम रहा था, देख रहा था, एक दो लोगों से कुछ पूछा, बट होता है, बट हिम्मत नहीं होती अंदर से लेने की।
जी। हम्म। जी।
मुझे पता है कि मैं कोई चीज़ मुझे पसंद भी आ रही है, ठीक है, बट अगर वो फेक निकली तो, क्योंकि मैं अभी नया हूँ, मुझे बहुत एक्सपीरियंस नहीं है, किताबें पढ़ना स्टार्ट किया है, धीरे धीरे नॉलेज ले रहा हूँ।
हाँ। हाँ।
तो यहाँ पे होता है कि मैं आंख बंद करके ले लेता हूँ। और सबसे बड़ी बात कि मैंने बहुत बार जैसे बताया कि डिस्कशन किया है सर से, रात को एक एक घंटा बात किया है,
जी।
सही बात।
तो मैंने वही कि भाई जेन्युइनिटी, इन्होंने बोला ऐसा देखो, वो पढ़ो, ये चीज़ देखो,
हम लोग जनरली
अपने हाथ से बताया कि ये देखिए ये इसमें ये है। और पिछली एग्जीबिशन में ध्यान है कुछ एक आए थे सिक्के लेके, तो दिखाया आपने कहा नहीं ये फेक है, फेक है, फेक है, तो वो थोड़ा सा उन्हें बुरा भी लगा, अरे भाई है तो है।
हाँ।
अभी मतलब वही है ना कि सच्चाई जितनी जल्दी पता लग जाए, आंखें खुल जाए उतना अच्छा है, वरना
सही सही
कभी कभी क्या होता है कि हम जब सच्चाई बोलते हैं तो किसी का दिल टूट जाता है, लेकिन हम उसका दिल रखने के लिए झूठ तो नहीं बोलेंगे ना।
नहीं बोल सकते।
कल एक लेडी आई थी, 10 रुपये का सिक्का घिसा हुआ, एक तरफ से घिस के उसको 10,000 रुपये में दे दिया, ज़मीन पे घिस के कि ये एक तरफ छपा एक तरफ नहीं छपा है, और वो 10,000 में लेके आई, बोले हमारा सबसे महंगा सिक्का ये है।
हम्म। ओ। हाँ,
क्या खासियत है इसमें? बोले 1 करोड़ रुपये कीमत है इसकी। क्यों? बोले एक तरफ से छपा एक तरफ से नहीं छपा, मैंने यूट्यूब पे देखा था 1 करोड़ रुपये में बिकता है।
हम्म,
तो मैंने कहा इसके 10 रुपये मिलना भी थोड़ा मुश्किल लग रहा है क्योंकि ये घिस दिया है तो कीमत और कम हो गई।
ओ,
तो बोले मैं 10,000 में ख़रीद के आई हूँ।
ओ,
मैं तो इतना सदमा लगा, मैंने कहा यार लोग कैसे कैसे बेवकूफ़ बना रहे हैं।
वो,
तो इस लाइन में जो नाम कमाना, और नाम कमाना तो फिर भी एक बहुत आसान मानता हूँ मैं आज की तारीख में, नाम को बनाए रखना बहुत चैलेंजिंग होता है।
हम्म, वो,
आज हमको thecurrencypedia का नाम बनाए रखना या कीर्ति सर को फाल्कन coins गैलरी का नाम बनाए रखना, उनको कितनी मेहनत लगती है।
हम्म,
यदि आप इनका रूटीन देखेंगे, 365 दिन शोरूम चालू होता है,
पता है मुझे <laughs> तो।
और जिसमें ये फॉरेन ट्रिप करना, वहाँ पे एग्जीबिशन जाना आना, फिर कस्टमर से डील करना और सारी चीज़ें, फिर स्टॉक मेंटेन करना, वहाँ पे डीलिंग करना, नया माल बनवाना, वो सारी चीज़ें करना, तो बहुत बहुत कठिन तपस्या है ये, हर कोई नहीं कर सकता, इसलिए हर कोई कीर्ति भाई नहीं बन सकता।
हाँ, सब जगह नहीं कर सकता है, नहीं बन सकता। <laughs> नहीं, एक हैं हार्दिक, हार्दिक हैं जो
ये आपका बड़प्पन है, आपका बड़प्पन है।
हाँ हाँ हाँ
इन मेकिंग है। और मैं एक चीज़ और बताना चाहूँगा आपको कि मैं जब पिछली एग्जीबिशन में आया तो मैंने कुछ डीलर से बात की, 95% लोग बहुत रूड थे।
जी।
अब मुझे समझ में नहीं आया कि मतलब क्यों।
हाँ
और इनका व्यवहार बिल्कुल अलग है। जब मैं पिछली बार गया तो एक छोटा सा इंसिडेंस हुआ, एक आदमी आया और वो कंप्लेन करने लगा, दिल्ली का ही कोई लोकल था, कि आपके यहाँ पे ऐसा होता है, कोई रिप्लाई नहीं करता है, ऐसा वैसा करके।
हाँ।
सर खड़े हुए आराम से सुन रहे थे, तो बोले ठीक है मैं देखता हूँ ऐसा वैसा। उसको ये नहीं पता था कि ये खुद कीर्ति सर है। तो बोला, सर ने नंबर लिया, बोले ठीक है ये वो, तो बोले आप बताना उनको कि ऐसा है वैसा है। उन्होंने बहुत प्यार से सुनते रहे, सुनते रहे। उसने नाम पूछा तो इन्होंने शॉर्ट फॉर्म में बताया, शायद KM पर एक समथिंग ऐसा बताया, तब भी वो समझ नहीं पाया कि ये वो सर है। फिर वो चला गया। मैंने कहा सर <laughs> मतलब ये इतना शांत रह के मैं होता तो मैं भगा देता, मैंने भाग भी यहाँ से, <laughs> तेरे को नहीं समझ में आ रहा तो मत लो ना आप, किसी ने बुलाया थोड़ी है कि आओ और हमसे खरीदो आप।
हाँ। हाँ।
तो मैंने कहा ये कहाँ से आप लेके आते हो इतना पेशेंस। और
लॉन्ग हॉबी एक ऐसी फील्ड है जो कलेक्टर्स का पेन में 40 साल मेरे हॉबी में जो बिताए उससे मैं जान सकता हूँ कि कलेक्टर्स का पेन क्या होता है। तो वो पेन को अगर आप कोई नेगलेक्ट करता है, उसका फ़ायदा उठाता है, सबसे गलत बात है जो नहीं करनी चाहिए। तो मैं मेरे डीलर्स भाइयों को भी बताऊंगा कि hobby is not essential, it's not essential product, कि ज़रूरत की कोई भी चीज़ नहीं है जो हमको चाहिए चाहिए और चाहिए। एक शौक है, तो अगले का आप जितना रिस्पेक्ट करेंगे, अगले जो भी अपने पास छोटे मोटे जो भी कलेक्टर है, कलेक्टर कलेक्टर ही होता है, चाहे वो कमेमोरेटिव कॉइन करे या गुप्ता गोल्ड coins करे। अगर उसका डिफ्रेंशिएट लगा करने लगेंगे तो प्रॉब्लम है। तो मेरी रिक्वेस्ट है, हॉबी को अच्छी तरह से बढ़ाइए, कलेक्टर्स ज़्यादा से ज़्यादा बनाइए। डीलर्स को ये मैसेज है मेरा कि ज़्यादा से ज़्यादा कलेक्टर्स बनाइए और जितना आपके पास नॉलेज है वो कलेक्टर्स को दीजिए। वो बीज बोने लायक है, वो आप 10 बीज डालेंगे ज़मीन में तो 1000 उग के आएंगे। आपके पास 1000 कलेक्टर आने ही आने, मगर प्रयास तो आपको पहले करना पड़ेगा।
एक आखिरी सवाल कीर्ति भाई आपसे, कि मैं ऐसा तो नहीं कहूँगा कि thecurrencypedia से कीर्ति भाई को क्या फ़ायदा हुआ, मैं ऐसा ज़रूर जानना चाहूँगा कि आपकी नज़र में, क्योंकि आप इतने सालों से इस लाइन में हैं, तो आपकी नज़र में thecurrencypedia से या rajgyanee के यहाँ आने से, यूट्यूब पे आने से इस फील्ड को क्या फ़ायदा हुआ, या जितने भी डीलर हैं उनको क्या फ़ायदा हुआ, आपको नज़र आता है क्या? थोड़ा सा आप गाइड करें, मतलब थोड़ा सा रोशनी डालें उस पर।
मैं डेफिनेटली बहुत अच्छा rajgyanee जी ने आज प्रश्न पूछा है, जो मैं इंतज़ार में था प्रश्न के लिए कि आप कभी मेरे को पूछे मैं उसका जवाब दूँ। कि इससे thecurrencypedia के जो सोर्स है, मतलब जो मीडिया है, इनके थ्रू जितने भी वीडियोस गए हैं उसमें से कलेक्टर्स बने ही हैं। और मैं समझता हूँ कि 6 साल में, 6 साढ़े 6 साल में numismatics field में 3 गुना बढ़ोतरी हुई और इसका श्रेय 95% श्रेय जो है thecurrencypedia को जाता है।
बढ़ोतरी है। Thank you, thank you. और बाकी सभी डीलर भी जो यह वीडियो देख रहे हैं, और कुछ डीलर होते हैं जिनको ऐसा लगता है कि rajgyanee पार्शियलिटी करते हैं, 2 4 5 डीलर का नाम लेते हैं, तो मैं पार्शियलिटी नहीं करता हूँ। जो डीलर मेरे तक पहुँचता है और ये साबित करता है कि वो ईमानदारी से काम करेगा और पब्लिक को पूरा समय देगा, मैं उस डीलर का प्रमोशन करता हूँ। यदि आप में से कोई ऐसा व्यक्ति है जो गारंटी के साथ अपने आप को आईने के सामने खड़े होकर वादा कर पाए कि वो व्यक्ति ईमानदारी से काम करेगा और पूरा समय देगा, कस्टमर को समझेगा, तो मैं उसका भी प्रमोशन करने को तैयार हूँ। और इससे बड़ी बात मैं क्या बताऊँ कि जितने भी डीलर हैं उन सब का फ़ायदा करने का ही मेरा मन होता है। इसी वजह से मैं हर एग्जीबिशन में आता हूँ और आप लोगों का फ़ायदा होता है। आप मुझे एप्रिसिएशन दें या ना दें, मुझे आप प्रोत्साहित करें या ना करें, पर मैं आपके लिए और आम जनता के लिए जितना मेरे से बन पड़ेगा तहे दिल से 100% देने की पूरी कोशिश करूँगा। डॉक्टर राहुल जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आप आए हमारे चैनल पे, और कीर्ति भाई आपका तो सदैव धन्यवाद हूँ, मैं ऋणी हूँ आपका कि आप मुझे बड़े भाई समान इतना स्नेह देते हैं और जहाँ भी मैं अटकता हूँ तो आप 100% मेरे को आगे लेके चलते हैं, साथ में लेके चलते हैं, तो उसके लिए मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ आपका।
अरे
बहुत बहुत धन्यवाद इस चैनल पे आने के लिए। दोस्तों, हम इजाज़त लें उसके पहले हमारे साथ भानु जी ज्वाइन हो चुके हैं। भानु जी भी thecurrencypedia के वीडियो देखकर उन्होंने अपना स्टॉल लगाया है। दिल्ली में जो रंग फेयर हुआ उसमें पहली बार उन्होंने स्टॉल लिया है और अब अहमदाबाद में जो होने वाला है उसमें भी इनका स्टॉल बुक है। और भानु जी भी ऐसा कहते हैं कि thecurrencypedia के वीडियो देख के उन्हें इतना चाव चढ़ा कि मेरे को बिजनेस करना है और बहुत बड़ा बिजनेस करना है। तो जो फ्रॉड दुकानदार हैं, जो धोखेबाज हैं या अच्छे दुकानदारों के नाम पे सीधे साधे लोगों के साथ छल कपट कर रहे हैं या करने की कोशिश कर रहे हैं, वो सब सावधान हो जाएं, क्योंकि ईमानदार लोगों की टीम बढ़ती जा रही है और एक ईमानदार हज़ार बेईमानों पे भारी पड़ता है। तो भानु जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है, हमारी शुभकामनाएं हैं, आप अच्छे से काम करें, हम हमेशा आपके साथ हैं।
thank you sir, thank you.
मैं हर उस व्यक्ति के साथ में हूं जब तक वो व्यक्ति बहुत ईमानदारी से काम करता है और पब्लिक का ध्यान रखता है। जब आप पब्लिक का ध्यान रखोगे, दूसरों का फ़ायदा सोचोगे, तो आपका फ़ायदा अपने आप हो जाएगा।
आज के लिए बस इतना ही। बहुत ही जल्द हम फिर मिलते हैं एक नए रोचक, अद्भुत व ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा, आपके अपनों के लिए, हमारे लिए, देश के लिए और दुनिया के लिए। और हाँ, मुस्कुराते रहिएगा, क्योंकि आप कैमरे की नज़र में हैं और ईश्वर आपको देख रहा है। जय हिंद, जय भारत।
जय भारत।